हेलो फ्रेंड्स, आज हम माई चाइल्डहुड का फुल समरी करेंगे। फ्रेंड्स, क्या आप किसी ऐसे वैज्ञानिक के बारे में सोच सकते हैं जो राजनेता भी रहे हो? एपीजे अब्दुल कलाम, जिनकी अंतरिक्ष, रक्षा और परमाणु प्रौद्योगिकी में परियोजनाओं ने भारत को 21वीं सदी में निर्देशित किया, वे 2002 में हमारे ग्यारहवें राष्ट्रपति बने। अपनी आत्मकथा विंग्स ऑफ फायर में वह अपने बचपन की बात करते हैं। यह पाठ हमें प्रोफेसर अब्दुल कलाम के बचपन के बारे में बताता है। वे दुनिया के महानतम वैज्ञानिकों में से एक हैं। उनके पिता का नाम जैनुल आबदीन था। उनकी माता का नाम आशी अम्मा था। उनका जन्म सन 1931 में रामेश्वरम में हुआ था। उनके माता-पिता ना तो अधिक पढ़े लिखे थे, ना ही अमीर, फिर भी वे बड़े उदार और दयालु थे। परिवार से बाहर के बहुत से व्यक्ति प्रतिदिन उनके यहाँ भोजन करते थे। अब्दुल कलाम के तीन भाई और एक बहन थी। वे सभी अपने पूर्वजों से प्राप्त पुराने घर में रहते थे। वह बड़ा तथा पक्का मकान था। यह रामेश्वरम की मस्जिद गली में था। अब्दुल कलाम आठ वर्ष का ही था जब सन 1939 में दूसरा विश्व युद्ध छिड़ गया। अचानक इमली के बीजों की मांग बढ़ गई। अब्दुल कलाम इन बीजों को इकट्ठा करके उन्हें बाजार में बेच देता था। उसका एक चचेरा भाई शमसुद्दीन समाचार पत्रों का वितरक था। उसने अब्दुल कलाम को अपने सहायक के रूप में नियुक्त कर लिया। अब्दुल कलाम के माता-पिता ने उसको काफ़ी प्रभावित किया। उसके कुछ मित्रों और अध्यापकों ने भी उसे प्रभावित किया। वह रामेश्वरम प्रारंभिक विद्यालय की पाँचवीं कक्षा में था। एक नए अध्यापक कक्षा में आए। अब्दुल अपने घनिष्ठ मित्र रामानाथ शास्त्री के साथ प्रथम पंक्ति में बैठा था। नए अध्यापक एक हिंदू पुजारी के पुत्र का एक मुसलमान लड़के के पास बैठना सहन नहीं कर सके। उन्होंने अब्दुल से पीछे की पंक्ति में बैठने के लिए कहा। वह बड़ा दुखी हो उठा और रामानाथ शास्त्री का भी यही हाल था। पिछली पंक्ति में जाते हुए अब्दुल ने देखा कि शास्त्री रो रहा था। इस बात का अब्दुल पर बड़ा असर हुआ। बाद में रामानाथ शास्त्री के पिता ने अध्यापक को बुलाया। उसने उसे बच्चों के बीच सामाजिक विभाजन का जहर न फैलाने के लिए कहा। अध्यापक ने इसके लिए माफ़ी मांगी।
अब्दुल के विज्ञान अध्यापक शिव सुब्रमण्य अय्यर ऊँची जाति के ब्राह्मण थे। उनकी पत्नी बड़े पुराने विचारों की थी, परंतु उन्होंने सामाजिक बंधनों को तोड़ने का भरसक प्रयत्न किया। एक दिन उन्होंने अब्दुल को अपने घर भोजन का निमंत्रण दिया। उनकी पत्नी ने अब्दुल को अपनी रसोई में खाना परोसने से इनकार कर दिया। तब शिव सुब्रमण्या ने अपने हाथों से अब्दुल को खाना परोसा। उसने उसके पास बैठकर अपना भोजन भी लिया। अध्यापक ने अब्दुल को सप्ताहांत फिर आने को कहा। वह अगले सप्ताह उनके घर गया। उनकी पत्नी अब्दुल को अपनी रसोई में ले गई। उसने उसे अपने हाथों से खाना परोसा। अपने पिता से अब्दुल को ईमानदारी और आत्मसंशय विरासत में मिले। उसे अपनी माँ से अच्छाई और दया विरासत में मिले। अब्दुल कलाम बड़ा हो गया। उसने अपने पिता से रामनाथपुरम में जाकर अध्ययन की आज्ञा मांगी। उसके पिता ने उसे जाने की अनुमति दे दी। उसने अपनी पत्नी को सांत्वना दी जो भावुक हो गई थी। अब्दुल कलाम के पिता ने प्रसिद्ध फारसी दार्शनिक खलील जिब्रान का उल्लेख किया। उसने उसे बताया कि उसके बच्चे उसके नहीं हैं, वे तो जीवन के अपने प्रति इच्छा के पुत्र और पुत्रियाँ हैं। वे इसके द्वारा आते हैं परंतु उससे नहीं आते। वह उन्हें अपना प्यार दे सकती है परंतु उनके विचार उनके अपने हैं। तो फ्रेंड्स, इस कहानी का सार भारतीय समाज में विद्यमान सामंजस्य और पूर्वाग्रह से संबंधित है। इस प्रभावकारी सार को कलाम के बचपन की घटनाओं के माध्यम से अभिव्यक्त किया गया है। निस्संदेह हम अपने जीवन में ऊपर उठ सकते हैं यदि हम दृढ़ संकल्प और समर्पण को अपना लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इस चैनल पर सोशल साइंस और इंग्लिश के वीडियोस देख सकते हैं और इससे रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।